Hello क्योंहें सुथे ही आप लोग.. आज किस वीडियो में हम कोर्स को एडिट करनेवाले sucking इंड डिलीट करने वाले करते हैं जिसके नदर में 2 अप्सिन दिया है एडट एंड डिलीक अगर अगर एड पर क्लिक करते है मौहें थान ज़ OUR डिलीट यहां पर मालो मैंने डाल दिया 3499 और description में डाल दिया this is master course ऐसे मैंने कुछ डाल दिया एंड इसकी बाद मैंने update कर दिया ओके तो यहां से आप इस course को delete भी कर सकते हो तो हम इस video के अंदर delete and edit दोनों पर काम करने वाले हैं तो like coding को start करने से पहला अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो क्योंकि यह आप आप लोगों को काफी कुछ सिखा सकता है तो फिर start करते हैं तो start करते हैं आज के इस video में हम क्या करने वाले जितने भी courses हम upload कर रहे हैं उनके अंदर chapters add कर रहे हैं तो उन course को edit करने का option अभी तक हमने नहीं दिया ओके जैसे हम उस प्रड़ को इसको delete कर सकते हैं उसका title change कर सकते हैं उसकी price change कर सकते हैं या description change कर सकते हैं या नहीं है कि आप इसे edit करना चाहते हो delete करना चाहते हो अगर edit करना चाहते हो तो हम directly delete करवा सकते हैं तो उसके लिए हमें क्या करना होगा थोड़ा सा layout change करना होगा तो यहां पर आपको flat list दिख रही है यह हमारा item है जो हमें listing में यहां पर दिख रहा है में देना है तो यहां पर आपने directly style की है तो width scale 30 height scale 30 and background color 20 color okay and इसमें और क्या होगा position absolute right moderate scale 10 and top moderate scale 10 okay यह आपको देख रहा है अब इसको में क्या करना बार्डर रेडिस देना है border radius scale 15 चीक है यह हमें यहां पर देख रहा है justify content center add करेंगे क्योंकि इसके center में हमें लगाना होगा अपना icon more वाला जो हमारा option वाला icon होता है image source require images more.png style width scale scale 18 right scale 18 और इसको close कर देंगे और save कर देंगे तो आप देख सकते हैं कि यह हमारे पास जो है icon आ गया अब इस पर option देने होगे तो उसके लिए हमें क्या करना हो मैं एक package करना है basically तो पिछले बारे में हमने जब loader बनाया तो हमने normal package use किया था जो react native का खुद का था राक निटिप का जो component था model वाला बट अभी मैं इसमें सिखाने वाला हूं कि हम react native model वाला package कैसे use करते हैं तो उसके लिए में क्या करना पड़ेगा यहां पे हम package को install कर सकते npm run sorry npm i react native model यह package क्या है कि इसके internally animated भी लगा हुआ है तो इसके लिए package काफी अच्छा काम करता है आप इससे model भी बना सकते हो आप इससे bottom seat भी बना सकते हो अब package करने बाद हमें एप को run करना होगा अब हमने यहां पर loader नहीं लगा हुआ है course की loading होने पर यहां पर हम लगाएंगे हम यहां पर लगाएंगे skeleton loader लगाएंगे जिससे हमें थोड़ा सा अच्छा view देखने को मिलेगा तो हमारे पास courses आ गए और हमारे यह एक button बन गया मुझे क्या करना है यहां पर prop में एक on click option करके एक function यहां पर लेना है क्योंकि इसकी जरूरत होगी हम यहां पर तो करा नहीं सकते के लिए क्योंकि model जो होगा वह हमारी man component में call हो रहा होगा तो हमें यहां पर क्या कराना तो model को so and close करा सकते होती है यहां पर हमने क्या किया मालो यहां पर लिया so option model so option model या फिर seat बोलो जो भी model मालो वो model ही है बट वो seat की तरह उसे represent करेंगे set so model use state starting में false है अब मुझे एक चीज़ा करना है चलो ठीक है detail की वैसे need होगी है detail की need क्या होगी वो बताता हूँ आपर const selected item set selected item use state में मालो मैंने इसको null रखा हुआ है अब मैं यहां पर क्या करूँगा जब मैं इस पर click करूँगो तो यहां पर set so selected item में आइटम में दे दूँगा और set so model मैं क्या कर दूँगा true कर दूँगा जिसे हमारा model open हो जाए model को हम यहां बना सकते हैं यहां पर मैं क्या करूँगा मैंने यहां पर model लिया बट यह model react native से आप देख रहे हो suggestion वो react native से नहीं लेना है आपको ओके हमें क्या करना है यहां पर import करना है import model from react native model यहां पर देखो जब मैं इसको is visible true कर दूँगा तो यह यहां पर इसकी visibility दिखेगी अभी देखो यह देख रहा है इसके अंदर होता है backdrop opacity जिससे आप यह background जो है इसकी opacity कम कर सकते हो जितनी ज़्याद चाहो जैसे मैंने 3 कर दिया यहां पर इसके अंदर हमें एक view बनाना है जो basically हमें bottom seat की तरह बनाना है तो यहां पर मैंने style लगा है styles.bottom seat bottom seat को यहां पर style दे रहेंगे bottom seat width हो गई आपकी 100% and यहां पर अभी margin उपर वाला जो model है उसमें style में margin को 0 क्योंकि अभी आप देखोगे जब मैं आपको यह आप देखाऊँगा अभी vertical scale 200 and यहां पर आप देखोगे जब इसका background color हम देंगे तो यह margin ले लेगा थोड़ास देख रहे हैं left and right से margin है यह है तो इसको हमें अटाने के लिए काम करना पड़ेगा position absolute इसे मैं bottom seat की तरह यूज कर रहा हूं तो मैं इसको bottom 0 दे दूगा अब देखोगे यह bottom में आ गया एक चीज और है border top left radius border scale 20 and border top right radius 20 आप देखोगे यहां पर यह सारफ हो एकडम से corner से carbon में आ गया है अब मैं चाहता हूं कि यह margin extra इसको अटाना है तो मुझे यहां पर style यूज करना है और style में जाके margin को zero कर देंगे अब यह देखो हमारा bottom seat की तरह काम करेगा इस visible में हमें क्या देना यहां पर कुछ और options होते हैं close करने के जैसे back button press पर हम क्या कर सकते हैं इसको सीधा set so model false okay and यहां पर जब इस पर click करोगे तो यह model देख रहा है and यहां पर back press करोगे तो यह चलाओ इसमें एक option होता है कि आप जैसे backdrop की जो हमारी opacity आ रही थी पिछा वाला background अगर इस पर click करें तो यह भी क्या हो जाए close हो जाए उस time पर तो on back drop press करके आए उसके अंदर भी आप क्या कर सकते हो set so model गो false cursor अब इसके अंदर में क्या करना है options देने delete edit and third one cancel यह तीन option देने तो तीन option के लिए basically हमें क्या चाहिए icons भी चाहिए क्योंकि तीनों के title के साथ में icon यूज करने वाले यहां पर left में उनका icon होगा right में title यहां पर उसके बाद title होगा left icon then title left icon then title तीन options देने तो तीनों के लिए हमें icons लगाने तो icon को हमें add कर ले तो project में तो मैंने यहां पर design सुचा है कि हम simply यहां पर close button देंगे यहां पर left में title रखेंगे जैसे select option नीचे option देंगे edit or delete okay तो इसके लिए हमें क्या करना होगा सबसे पहले यहां पर एक view बनाऊगा basically यह header है किसीज का हमारे model का या bottom seat का तो styles.header okay and header को मैं यहां पर define कर लेंगे header इसकी bit रहेगी 100% या फिर बोल सकते हूं 90% तो मैं padding kit देने की नीट नहीं होगी align self center करोगे तो फिर यह center में आ जाएगा horizontally okay between रखना है अपको क्योंकि left and left and right दोनों में corner में basically चाहिए ages पर चाहिए हमें icons and title और क्या होगा flex direction row or miles and top moderate scale 15 15 डाल के देखते हैं पहले पहले मैं क्या करता हूं यहां पर title में होगा select option okay style styles dot heading type header title other title style देखते हैं font size moderate scale 16 color text color font weight 600 okay अब बात करते हैं यहां पर touchable opacity इसके अंदर में आइकन लगाना image source close require हमारे आइकन का नाम है close icon close dot png style styles dot close इस अब इस यहां पर हमने लगाया close set so model source okay and साथ मैं हमें एक और चीज़ करने होगी set selected item null okay छीक है अब इसके नीचे में दो option देने तो option header के बाद हमें यहां पर देना है मैं क्या कर रहा हूँग touchable opacity लेता हूँ जिसको as a item option item बनाता हूँ यहां पर so styles styles dot option item option item same ही बनने वाला है जैसे हमने header बनाया था bit 90% होगी and जो height होगी कितनी होगी vertical scale around 40 justify content space between align item center flex direction row align self center okay अब देखते हैं तो सबसे पहले में क्या करना है यहां पर आइकन लगाना तो जो हमने closed का आइकन लगाना बैसिकली वही चल जाएगा यहां पर image copy करेंगे and paste कर देंगे and यहां पर बदल देंगे इसको बोल दें delete okay delete और इसके बाद में title देना हो text delete course right में नहीं देना यह हम निकलती के यहां पर क्या कि हमें यह use नमे करना है इसके लिए हम directly margin left use करेंगे okay so style dot styles dot option title font size 16 font weight 600 and color text color okay and one more thing margin left moderate scale 10 okay delete option same repeat edit copy and paste edit edit okay don't option अब मुझे ना यह जो हमने height दी थी ना model के model के जो bottom सीथी इसकी साइट को हम हटा देंगी क्योंकि हमें चाहिए मुझे जितना content मुख सकते हैं 층 से अट प्रफेक्ट दिख रहा है इस पर प्लिक करेंगे तो हम क्या करवाएंगे मॉडल को फिलूज करवाएंगे साथ में हम जो भी option दिना चाहते है जैसे एडिट का option है एडिट डिलीट है तो हम यहां पर कर सकते हैं अब एडिट के लिए हमें क्या करना होगा एक अलग से पर इस पर बनाने होगी जहां पर हम सारे content यहां से लेकर जाएंगे और अल्रीडी प्री दिखाएंगे फिल्स के अंदर और उनको वह चेंज कर सकता है एंड समिट कर सकता है ठीक है और डिलीट के के केस में हम जब इस पर डिलीट करेंगे तो या तो एक और वर्णिंग या पर होता है एक confirmation dialogue दिखा सकते हो कि हाँ भई डू यू वांट टो डिलीट इस और उसके बाद यूजर कर रहा है यह जलीट देन डिलीट करो अधर्वाइस हो सकता है सम्टाइम दोके से भी किलिक हो सकता है तो अगर कोर्स जैसी चीज जो आपने इतनी मैनस से बनाई है और इसको दोके से डिलीट करते हो तो तो सही नहीं होगा तो यहाँ पर confirmation dialogue भी हमें डालना पड़ेगा ठीक है एडिट कोर्स मैं बताई दिया कि इस बनाई पड़ेगी जहांप में साही डिटेल्स है नहीं प्रिफिल्ड दिखाने पड़ेगी और उसके बाद वो डेटा और इसको यहां पर फिलाल के लिए मैंने इन विजवल किया और विजवल करने के बाद सेम चीज़ है कि यहां पर बैकड़ॉप ऑपिसिटी दे सकते हो 0.3 मैंने यहां पर दे दी और इसके बीच में हमें यह basic model की तरह ही बनाना है तो यहां पर मैं क्या करूँगा एक view बन model की confirm model है और इसको मैं यहां page dial दे देता हूँ width इसकी 90% height इसकी vertical scale 200 background color bz color okay and align self center border radius mode scale 10 okay अब इसमें हमें क्या करना है यहां पर पहले तो एक हमें text लिखना है sorry text लिखना है जिसमें क्या होगा do you want to delete this course okay इसको मैंने style दिया styles dot header title हमने बनाया था हो same texture जाए इस तरीके से कुछ चीज हम यहां पर add कर लेंगे अपनी इस इस वाली जोई के सबसे जैसे कि margin top moderate scale 20 okay विट तो थी कि नाइंटी परसेंट और अल्लाइंस सेल्स सेंटर इस तरीके से तो हम क्या करेंगे do you want to delete this course हो गया इसको तो हम text align भी हम center कर सकते इससे text basically center में हो जाएगा इसका alignment तो हम यह क्या करेंगे text align center ओके ठीक अब do you want to delete this course इसके बाद में क्या करना होगा yes और no मरला cancel और yes delete दो बटन चाहिए होगे तो हम यहां पर एक view बनाएंगे एक view ले लिया हमने और इस view को हमें style देनी है styles dot bottom view okay bottom view को हम यहां पे style width 90% flex direction row justify contained not center space between और align items center और align self center और margin top moderate scale 30 अब यह करने के बाद हमें क्या करना है जो हमारा model था उसकी height जो हमने दे रखी होगी है ना confirm model इसकी height हमने 200 दे रखी कि इसको कुछ नहीं करेंगे बिस पैडिंग bottom दे देंगे and moderate scale 10 यह 15 करते और छोड़े तो यहां देखो अभी हमारे यह ऐसे आ गया अब इसमें क्या करेंगे हम दो button बना लेते हैं पहला button हमें cancel के लिए बनाना है तो यहां में क्या करूँ हो touchable opacity okay and इसको हम बनाना है तो मैं यहां करता हूँ एक border वाला बना लेता हूँ एक वैसे है तो यहां पहले style देता हूँ styles styles.cancel button okay cancel button cancel button width 40% and height vertical scale 40 background color color dark gray करके color खाना dark dark color डाला था color light green colors colors एक बीजी कलर है टेक्स कलर है वाइट कलर है थीम कलर और बटन कलर तो यह हमें करना है यह कलर हमने एड़ नहीं के हमार लो यह कलर है टेक्स कलर देता हूँ अच्का बेक्ट्राव बॉडर लाइस देख्स क्ट्राव कॉडर देख्स क्ट्राव इट रहा पर दा गूए थीम्ट्राव अ प्रॉडर फ्रईक्रिट्वा प्रॉडव तो यह क्यूफ्त आपं ब्यूद नहीं लाइट ग्रे को इस ये सही लग रहा है मुझे देखते हैं कि ये सही है अब इस मैं मुझे यहां पर टेक्स्ट बनाना है तो टेक्स्ट लिया जिसमें में लिक्म का गा थे गए इस अच्रे बुटन थे जबसे बटन थे जो इसदों इसे गणल विजी डिए कलर बीजी कलर एक वाइड वो कि छीक अब दूसरा Button जो हम मैं बनाना है, वो हमें बनाना है same copy कर लो यहां डाल दो YES है스र factip pressures अब delete button बनाए है, definitely में red color चाइगा है हमारे पास red color तो है नहीं तम क्या कर सकते आनश Tenka कर सकते यहां पे background में directly डाल सके background cultural अग्षिए रडड इसन डेंजर रड़ए है चल जा यह है यह यह जो खीक है यह स्टीट एसे चल जाए ओक यह स्टीलिट अब इन दौनों प्रिक करवाना है कि एक और प्रेस कैंसल है तो इसको तुम क्या करेंगे सेट सू मॉडल पहुंस यह अभी स्कामने कोई भी स्टेट नहीं लिए ना इसकी स्टेट ले ले लेते हैं पॉस्ट सू डिलीट मॉडल सेट सू डिलीट मॉडल यूज स्टेट एड़ यह है फाल्स ठीक है यहाँ पे सू डिलीट मॉडल और बैक बटन प्रेस सू सेट सू डिलीट मॉडल फॉल्स चीक है तो यहां से क्लिक करवाया और इस पे क्लिक करने कबाद आना होना चाहिए ना तो डिलीट प्रेस एड़ यह है और अब हमें डिलीट वाले पे क्या है डिलीट का मैथड वी चलाएं तो यहां सुसीधा करदो यहां से अगर होगे तो false और delete वाला जो है इस पर on press हम यहां लगाएंगे on press और इसका में code लिखना पड़ेगा फाइर्वेस वाला है न तो set यहां पर एक function बना लेते हैं const delete course ओके delete course और इसमें होगा set so delete model false ठीक है तो इसको call कर लेंगे यहां पर delete course जिस पर click होगा तो ऐसे ठीक है अब delete का code हमें लिखना है तो देखो में यहां पर क्या करना पड़ेगा async await firestore collection यह क्या है courses doc id चाहिए हमें इसमें तो हम selected item गोट I think हमने इसमें कोई id बगारा निकाली है क्या इसको पता करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा first we have to check यहां delete करने के बाद console भी करा लो साथ में क्या क्या करेंगे जो हमारा selected item है selected item से save करा तो यहां पर element delete किया यह just click हुआ और यहां देखो हमारे पास एक data इसमें यह banner है banner है username variety price title description course id I think यह होगी course id तो हम क्या करेंगे यह code जो हमने लिखा है इसमें हम selected item dot course id and delete यह function call कर देंगे इसको क्या करो गया get courses स्विस से हम call कर लेंगे ठीक है तो अभी हमारे पास कितने courses है total एक दो तीन एंड चार यह black वाला जो actual में से मुझे delete करना है मैं delete पे गया एंड मैंने delete कर ओके delete हो गया एक और delete करते है अब इसके बाद आप टोस्ट बगर हम लगा सकते हैं कि course deleted successfully ऐसे करके एक message लगा सकते है उसलिए हमें course का एक अलग से package डालना पड़ेगा ठीक है या एक आता है toast का react native toast notifications करके ऐसे करके आता है तो उसे हम यूज कर लेंगे और फिलाल हमारे हो delete वाला है वह चल गया अगर आप यहां पर भी loader लगाने चाहते हो तो वह loader हम लगा सकते हैं कोई दिककत नहीं हमें क्या करना होगा एक loading का यहां पर const loading set loading use state और इसको false करोगे जब भी आप delete वगएरा कर रहे हो यहां पर set loading true और इसके बाद यहां set loading false और यहां क्या करोगे आप यहां पर लोडर ले लोगे और लोडर में हमें पास क्या करना है visual जिसमें हम loading फिर से देखते हैं क्लिक कर आप delete course and delete बिसकली जल्दी डिलीट हो रहा है तो बताने चला ठीक है बट लग गया अब हमारे पास आया edit का option कि हमें edit पर क्लिक करना है और जाना है तो हम क्या कर सकते हैं जहां पर हम courses बना रहे हैं उसी flow के अंदर यहां पर bottom tabs है course detail course cell वगरा यह हो गया और यहां पर हमने courses के अंदर add chapter, add course, course view इसी के अंदर हम करेंगे एक और screen add करेंगे edit course.js को save and जो हमारा main navigator है इसके अंदर हम क्या करेंगे इसको add कर लेंगे edit course को तो हमने copy करा and paste किया edit course edit course save okay and call करा देंगे live courses में जा रहे है live courses में जब हम click करवा रहे है edit पे तो हमें यहां पे on press पे लगाना होगा यह on press on press set so model falls and navigation navigate इसमें होगा क्या edit course साथ में हमारा data जिसमें हमारा selected item जाएगा okay yes मैं इस पे click किया edit course किया और हम होच गए edit course वाली screen पे अब edit course में चलते हैं यहां जाके थोड़ा सा हम अपना काम कर लेते हैं यहां पहले तो क्या करो सारी चीजे copy paste कर लो एक बार जो हमने add course वाली कीती है add course जो हमने किया था वहां पे अब देखो एक चीज है edit course में आप नई वीडियो अपलोड कर सकते हैं नई वीडियो अगर आप चाहो तो नया banner चेंज कर सकते हैं basically banner हो रहा है वहां पे कोई वीडियो नहीं हो रहा क्योंकि वीडियो कहां पे आरी chapters के अंदर तो हम यहां पे course का मैं जो हम चीज है अपलोड कर वारे तो इसके collection के अंदर वो चीज हम एडिट कर सकते हैं तो क्या banner वगड़ा तो हम क्या करेंगे add course वाला था जो हमारा screen add course वाला वही copy paste करना पूरा यहां पे add course okay तो यहां पे हम edit course और इसको भी क्या कर देंगे edit course सबसे पहले मैं क्या करना है यहां पे const root और equals use root लेना है इसको save करना है save में आप सारी चीह देखो कि सारी यह आरी है बट चो prefilled data हमें दिखाना है जैसे कि title title कहां से मिलेगा root.params.data.title condition है इसलिए मैं ज्यादा नहीं लगा रहा हूं क्योंकि यह data हम जो form जो हम add course करते time करें यह data mandatory कर देंगे तो उस case में फिल बंदा ऐसा data नहीं बेच सकता तो उस case में यह data यहां पे मिल जाएगा तो में condition की कोई need नहीं है तो यहां पे बात करें मिसका तो यहां पे है description okay then हमारी है price उसके बाद is active और क्या है ठीक है banner image को ऐसे रहने देते हैं upload course को हम कर देंगे update course update course यहां पर आजाएगा update और यहां पर बटन पर भी हम update course दिखा देगे ठीक है सारे data फिल आ रहा है banner की बात करते हैं इसको हम कैसे deal करेंगे तो देखो यहां पर हम अल्रड़ी यह लगा रहे हैं ठीक है यहां पर यह condition correct कर रहेंगे banner image equals अगर null है उस case में मैं क्या करने वाला हूं यही same component दिखाऊंगा इस तरीके से और इसमें क्या होगा हम यहां पर यूज कर रहे होंगे root.forums.data.banner ओके तेले कोई आ गया banner हमारा और यहां पर हम कुछ यह कर रहे हैं आप अपलोड कर रहे हैं इमेज को अब इमेज को अपलोड होने बचाने के लिए का करें हम यहां चेक करेंगे banner image अगर not equals null है तो यह case चलना चाहिए otherwise यह code upload वाला तो चलना ही नीचे है न तो यह हो गया अब URL को हमें थोड़ा सा यहां पर पहले बनाना होगा लेट लेना पड़ेगा हो मैं क्योंकि हमें असाइन करना है बाद में अगर यह case है तो यह image अद्वाज नहीं आएगा बात करते ही यहां पर URL अगर banner image calls null है तो मैं क्या करूंगा root params.data.banner otherwise URL चीक है यहां यहां पर जो add कर रहा हूं इसको update call कर आएंगे update और उससे पहले हमें यहां पर doc call करना होगा और doc के अंदर मुझे यहां पर root.params.data.course id मिलेगी ओके ठीक है यह सारा चीज सही हो गया और इसको save करते हैं और देखते try करते हैं मालो मैंने इस course का नाम रख दिया my course और price बढ़ा दे रहे मालो यहां पर मैंने कर दिया 499 save and update course ओके देख रहा हमारा course हो गया edit अपडेट हो गया तो जैसे आपने देखा हमने delete किया हमने update किया अब हमारा इस video के अंतर हमें edit and update ही करना था अब जो अगला आएगा basically हमारा chapters बगरा add हो रहे हैं तो अब हम क्या कर सकते हैं user पर काम कर सकते हैं जिससे उन्हें courses की listing देखने लग जाए तो नेश वीडियो आएगा जिसके अंदर हम user app पे काम कर रहे होंगा basic यही एप होगा जिसके अंदर login तो same है बट flow थोड़ा सा अलग है तो इस flow के हम काम करने वाले इसके अंदर normal user courses की list को देख पाएगा एंड उसकी detail open करके वहां से purchase कर सकता है एंड इस particular course को rate भी कर सकता है तो फिर मिलते नएश वीडियो में तक के लिए बाए